नमश्कार परमादर्नी अप्रधानमंत्री जी रोजगार मेलों से मिलते लाखों नए रोजगार देश के युवाओं में अपार उसाथ और उर्जा का संचार कर रहे हैं आज के रोजगार मेले में 51,000 से अधिक युवाओं अपने नियुक्ति पत्र प्राप्त कर केंद्र सरकार के विभिन्न विभागों में शीग्र ही कारेरत होंगे इस कारेक्रम को प्रारंग करने के लिए मैं सर्व प्रथम माननिय राज्य मंत्री डॉक्टर जीतेन्वर सिंग जी से स्वागत संबोधं के लिए अनुरोध करती हूँ प्रमादरी ये प्रधान मंत्री जी आपने देशवासियों से जो दस लाग सरकारी नौक्रियां देने का वादा किया था उसी करम को आगे बढ़ाते हुए आज एक बार फिर हम आपके सामने उपस्ते थें आज एक बार फिर आपके द्वारा बटन दबाते ही देश के भिन-भिन राज्यों एवं के दिशातर प्रश्चित परदेशों में पचास हजार से अधिक नुक्ति पत्र जारी करती है जाएंगे और इनको प्राफ्ट करने वाले उमीदवारों को साथी साथ मिशन कर्म योगी प्रारंभ की सुविधा भी उपलब्त करवा दी जाएगी ताके वो अपना नया दाइत्व ग्रहन करते हुए अपने आपको उसके लिए शिक्षित प्रशिक्षित भी कर सके पर्धार मंतरी जी आपके कारेकाल में जहां एक और सरकारी पदों पर निफ्टियों की प्रक्रिया को गती मिली वहां साथी साथ बरसों से रुकी हुई पदों नितियों और प्रमोशन्स को भी तेज रफ्तार से इंजाम देने का काम हुआ है उधारन के तौर पर UPA सरकार के कारेकाल के पहले नव वर्शों में मुश्किल से छे लाख सरकारी निुटिया हो पाई थी आपके कारेकाल में अभी तक नौ लाख से अधिक सरकारी पत्म पर निुटिया हो चुकी है इसी तरह से यूपिये सरकार में आलम ये था कि बहुत सारे सज्जन जिस पद पर न्युक्त होते उसी पद से बिना प्रमोशन के रिटायर भी हो जाते मनोबल भी जाता रहता और मोटिवेशन भी घड़ जाता आपके नेत्रित्व में हमने मास प्रमोशन अर्थात बल्क प्रमोशन का सिलसला जारी किया नौ हजार, दो हजार, चार हजार ताके हम उस बैक लॉग को क्लियर कर सके नतीज़ ये कि यदि हम केबल सेंटरल सेकरिटेरियेट सर्विसिस को ही देखें सियसेस को तो एक सो साथ प्रतीशद एक सो साथ प्रतीशद विर्दी हुई है यूपिय कारेकाल की तुल्ना में प्रमोशन की संख्या में गत नौ वर्षों के आपके नेत्रित्व में है सासी सास बर्दान मंतरी जी आपने समाज में ये जाग रुकता भी पैदा की कि रोजगार का अर्थ सिर्फ और सिर्फ सरकारी नौकरी ही नहीं आपने स्टार्ट अप पॉलसी लाई देखते ही देखते साड़े तीन सो चार से उसे बढ़कर के स्टार्ट अपस की संख्या सवालाख हो गई आपने अंतरिक्ष जैसे सेक्टर्स को खोल दिया रातो रात स्पेस टार्टप्स की संख्या चार से बढ़कर के डेट सो हो गई और चंद्रियान की सफलता के बाद नौजवानों का रुज़ान और भी बढ़ गया आपने बेरोजगारों के लिए मुद्रा योजना लाई साथ पैंस्ट प्रतिशन से अधिक लावार थी उसकी महिलाएं है आपने रेडी वालों के लिए परधान मंतरी स्वानिधी रोजना लाई लगवग पचास लाख स्ट्रीट वेंडर्स ग्रुप्स को उसका लाव पहुंचा है परधान मंतरी जी समाज का कोई ऐसा वर्ग नहीं जिसकी रोजगार की चिंता आपने ना की हो अभी हाली में आपने परधान मंतरी विश्व कर्मा योजना का प्रारंभ किया और अजादी के बाद शायद पहली बार किसी सरकार या किसी परधान मंतरी ने समाज के उस वर्ग की चिंता की जो सदियों से पीड़ी दर पीड़ी अपने हाथों की कला अपनी उंग्लियों के हुनर से अपनी जीविका कमाते थे समाज की सेवा भी करते थे और साथी साथ भारत की प्राचीन सभ्यता और हिंदोस्तान की अजीम तहजीव और विरासत को जिन्दा रखे हुए थे परधान मंतरी जी आपने जहां हर वर्क के कर्मियों को सशक्त किया वहां साथी साथ समाज में उन्हें आदर सम्मान भी दिया हमने देखा चाहे भारत मर्डपम हो चाहे निया सदसद भवन हो आप सुएम कर्मियों के बीच में जाकर के उनकी सुख सुविदा की सूचना लेते रहे हैं और आज भी जब यह पचास हजार नियुक्ती पत्र जारी होंगे इसमें से अधिक तर डाक विभाग के हैं हम सब ये जानते हैं आज का डाक विभाग वो गुदरे जमाने का डाक विभाग नहीं रहा ये वही विभाग है जिसके माध्यम से बज़ुर्गों को हर मेहीने प नाख डाख खानों के माध्यों से बित्रित कर रहा है ये वहीं भी भाग है जो सुकन्या सम्रिधी के 46,000 से अधिक खाते खोल चुका है और पोस्ट आफिस पास्पोर्ड सेवा के अंदर जैसे अन्य सर्विसिस भी उपरब्द करवा रहा है बहुत लंबी बाद ना करते आपके सपनों के विरिष्ट भारत के निर्मान में अपना जीवन समर्पित करेंगे धन्यवाद प्रधान मंत्री जी भन्यवाद माननिय मंत्री जी रोजगर मिले की आज की कड़ी जहां एक और युवाओं के बढ़ते सामर्थ्य का संदेश लेकर आई है वहीं दूसरी और युवाओं सामर्थ्य से सिद्ध होते विक्सित भारत के विराठ संकल्प का संदेश भी लेकर आई अमरिदकाल के इसी संदेश को सब तक पहुंचाती प्रस्तुत है एक लगू फिले भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती एकानमे भारत दुनिया का सबसे युवादेश आज भारत के युशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के कुशल नेत्रित्व में तेजी से आगे बढ़ रहा है नित नई उँचाईयां चूते भारत की बढ़ती ताकत है यहां की आकांग्शी और उर जवान युवा शक्ती जुवा शक्ती के सपनों को पंक देने के लिए मोदी जी के नेत्रित्व में स्किल और नवाचार से लिकर स्टाट अप, रोजगार और स्वरोजगार तक पिछले नौदस सालों में लगातार नए अवसर और नए संभावनाएं सुरिजित की गई है जिसका लाब करोणों युवाओं को मिला है जुवा शक्ती के सामर्थे से राष्ट्र निर्मान के लक्ष को जोड़ने के इनी प्रयासों की श्रिंखला में एक एहम कड़ी बनकर उभरा है रोजगार मेला रोजगार मेला के तहट सरल, समय बद्ध और पारदर्शी तरीके से भारत सरकार सहयोगी राज्य सरकारों के साथ मिलकर दस लाख युवाओं को सरकारी नौकरियां देने के लिए संकल्प बद्ध प्रयास कर रही है तेश में चल रहा ये रोजगार अभियान पारदर्शीता और सूर्शासन गुड़ गवनन दोनों का ही प्रमान बीते वर्षों में जिस तरह बड़े पैमाने पर युवाओं को सरकारी नौकरिय दी गई है ये अभियान भी अपने आप में अभुत्पुर्व है अब तक पांच लाग से अधिक युवा कर्म योगी रोजगार मेला के तहट सरकारी नौकरी पाकर भारत को विक्सित भारत बनाने के संकल्प को मजबूती दे रहे है राष्ट निर्मान का एहम हिस्सा है रक्षा मंत्राले अधिक्सित भारत के संकल्प से जोड़ रहे सभी कर्म योगियों को बहुत बहुत बढ़ाई अब मैं आधरनीय प्रधान मंत्री जी से प्रातना करती हूँ कि वे रिमोट का बटन दबा कर निवति पत्रों के वितरंग के इस राष्ट्र व्याती अभियान का शुभारम करें अब मैं आधरनीय प्रातना करें मैं आधरनीय प्रधान मंत्री जी से निवेदन करती हूँ कि रोजगार मेले के इस विशेश अवसर पर अपने वुजस्वी संबोधन से हम सभी का तता राष्ट्र की युवा महाशक्ती का पच्प्रदर्शन करें नमस्कार के बाद यह सफलता हासिल की है आपका चैन लाखों और भ्यार्थियों के बीच से किया गया है इसलिए इस सफलता का आपके जीवन में बहुत बड़ा महत्म है आज चारों तरफ देश में गणेच उत्सव की धूम चल रही है इस पावन काल में आप सभी के नए जीवन का स्री गणेश हो रहा है भगवान गणेश सिद्धी के देवता है मेरी कामना है कि आपकी सेवाओं का संकल्प राश के लक्षों को सिद्धी तक ले जाएगा साथियों आज हमारा देश अईतिहासिक उपलब्दियां और फैसलों का साक्षी बन रहा है कुछ दिन पहले ही नारी शक्ती बंदन अधिनियम के रूप में देश की आधी आबादी को बहुत बड़ी ताकत मिली है तीस वर्सों से महिला आरक्षन का जो विशय लंबित था वो अब रिकॉर्ड वोटों के साथ दोनों सदनों से पास हुआ है आप कल्पना कीजिए कि कितनी बड़ी उपलब्दी है ये मांग तब से हो रही थी जब आप लोगों में से ज्यादा तर लोगों का जन्म भी नहीं हुआ होगा इन देश की नई संसत के पहले सत्र में हुआ है एक तरह से नई संसत में देश के नए भविश्की शुरुवात हुई है साथियों आज इस रोजगार मेले में भी हमारी बेटियों को बड़ी संख्या में नियूक्ति पत्र मिले हैं आज भारत की बेटियां स्पेस से स्पोर्ट तक अनेक नए किर्तिमान बना रही है मुझे नारी शक्ति की सफलता पर बहुत बहुत गवरव होता है सरकार की निती भी यही है कि नारी शक्ति के लिए नए नए द्वार खोल दे जाएं हमारी बेटियां अब देश के ससस्त्र बलों में कमिशन लेकर राष्ट सिवा के राष्टे पर आगे बढ़ रही है हम सभी का अनुभव है कि नारी शक्ति ने हमेशा नए उर्जा के साथ हर छेतर में बढ़ लाव किया है हमारी आधी आबादी के लिए सरकार का सूसासन और बहतर हो इसके लिए आपको नए आइडियाज पर काम करना चाहिए साथियों आज 21 सदी के भारत की आकाशा है बहुत उची है हमारे समाज की सरकार से अपेशा है बहुत ज़्यादा है आप खुद देख रहे हैं कि नया भारत आज क्या कमाल कर रहा है यह वो भारत है जिसने कुछ दिनों पहले चंद्रमा पर अपना तिरंगा लहराया है इस नए भारत के सपने बहुत उचे है देश ने 2047 तक विक्सिद भारत बनने का संकल पलिया है अगले कुछ वर्षों में हम तीसरी सबसे बड़ी एकॉड़ोमी बनने वाले हैं आज जब देश में इतना कुछ हो रहा है तो उसमें हर सरकारी कर्मचारी की भूमी का बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है आपको हमेशा सिटीजन फर्स की भावना से काम करना है आप तो एक एस्टी जनरेशन का हिस्सा हैं जो टेकनोलोजी के साथ बड़ी हुई है जो गेजेट्स आपके पैरेंट्स मुश्किल से ऑपरेट कर पाते हैं आपने खिलोनों की तरह उनका इस्तवाल किया है टेकनोलोजी से इस सहस्ता को अब आपको अपने कारिक्षत्र में इस्तवाल करना है हमें सोचना होगा कि हम गवर्नस में भी टेकनोलोजी की मदद से कैसा नया सुधार कर सकते हैं आपको देखना होगा कि अपने अपने ख्षेत्रों में आप कैसे टेकनोलोजी के जरिये एफीशन्ची को और इंप्रूव कर सकते हैं साथियों टेक्नलोजीकल ट्रांस्फोर्मेशन से गवर्नन्स कैसे आसान होती हैं आपने बीते नव सानों में देखा है पहले रेल की टिकेट लेने के लिए बुकिंग काउंटर्स पर लाइन लगती थी टेक्नलोजी ने ये मुश्किल आसान कर दी आधार कार्ड डिजिटल लोकर और एक वाईसी ने डॉक्यमेंटेशन की कॉंप्लेक्सिटी खतम कर दी गैस सिलिंडर की बुकिंग से लेकर इलेक्ट्रिसिटी बील के पेमेंट तक अब सब एप पर होने लगा है डिबी टी के जरिये सरकारी योजनाओं का पैसा सीधे लोगों के एकाउंट में पहुँच रहा है डी जी यात्रा से हमारा आना जाना आसान हुआ है यानि टेकनोलोजी से करप्शन घटा है क्रेडिबिलिटी बढ़ी है कॉंप्लेक्सिटी गटी है कमफट बढ़ा है आपको इस दिशा में और ज्यादा से ज्यादा काम करना है गरीबों की हर जरुरत सरकार का हर काम टेकनोलोजी के जरिये कैसे और आसान होगा आपको इस काम के लिए नए नए तरीके ढूनने है इनोवेटिव तरीके ढूनने है और उसे आगे भी बढ़ाना होगा साथियों पिछले नव वर्षों में हमारी पॉलिसिस ने बड़े से बड़ा लक्ष हासिल करने का रास्ता तैयार किया है हमारी नीतिया नए माइंडसेट, कॉंस्टन्ट मॉनिटरिंग, मिशन मोड इंप्लिमेंटेशन और मास पार्टिशिपेशन पर आधारित है नव वर्षों में सरकार ने मिशन मोड पर नीतियों को लागू किया है चाहे स्वच्छ भारत हो या जल जीवन मीशन इन सभी योजनाव में 100% सेचुरेशन के लक्ष पर काम किया जा रहा है सरकार के हर स्थर पर स्किम्स की मोनिटरिंग हो रही है खुद मैं भी प्रगती प्लेटफॉर्म के द्वारा प्रोजेक्स की प्रोग्रेस पर नजर रखता हूँ इन प्रयासों के बीच केंद्रत सरकार की योजनाओं को जमीन पर उतार रेकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी आप सभी नवन्यूक्त सरकारी कर्मचारियों पर है जब आप जैसे लाखों युवां सरकारी सेवाओं से जुड़ते हैं तो नीतियों को लागू करने की स्पीड और स्केल भी बढ़ जाता है इससे सरकार के बहार भी रोजगार क्या उसर तयार होते हैं साथ साथ काम काज की नई व्यवस्था भी बनती है साथियों वैश्विक अर्थिववस्थाओं में मुश्किलों के बीच आज भारत की जीडिपी तेजी से बढ़ रही है हमारे प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट दोनों में बड़ी बुरुद्धी हुई है देश आज अपने आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर पर जीतना निवेश कर रहा है वो पहले कभी नहीं किया गया आज देश में नए नए सेक्टर्स का विस्तार हो रहा है आज दिन्योबल एनर्जी और्गेनिक फार्मिंग डिफेंस और परेटन समेथ कई सक्टरों में अभूत्परवत तेजी दिख रही है मोबाइल फोन से एरक्राप केरियर तक करोना वेक्षिन से फाइटर जेड्स तक भारत के आत्मंदिर भर अभ्यान के ताकत सब के सामने है ऐसा माना जा रहा है कि दो हजार पचिस तक अकेले भारत की स्पेस एकोनोमी ही साथ हजार करोड से बड़ी हो जाएगी यानि आज देश के युवाओं के लिए लगातार नए नए अवसर बन रहे हैं रोजगार की नए संभावनाए बन रही है साथियों आज जादी के अमरित काल में अगले पचीस साल जितने अहम है उतना ही आपका अगले पचीस साल का केरियर अहम है आपको टीम वर्क को सर्वोच्च प्रात्मिक्ता देनी है आपने देखा है इसी महिने इस देश में जी ट्वेंटी बैठकों का सफल आयोजन पुरा हुआ है दिल्ली समेट देश के साथ सहरों में दो सो से जादा बैठके आयोजित की गई इस दोरान विदेशी महमानों ने हमारे देश की विविद्वता के रंग देखे जी ट्वेंटी हमारी परंपरा संकल्प और आतिथ्य भावना का आयोजन बना जी ट्वेंटी समिट की सफलता भी पब्लीक और प्राइबेट सेक्टर के अलग-अलग विवागों की सफलता है सभी ने इस आयोजन के लिए एक टीम के रुप में काम किया मुझे खुशी है कि आज आप भी सरकारी कमिचारियों की टीम इंडिया का हिस्सा बनने जा रहे हैं साथियों आप सभी को देश की विकास यात्रा में सरकार के साथ सीधी जुड़कर काम करने का आउसर मिला है मेरा आप से आगरह हैं यात्रा में आप सीखते रहने के मिन्य आदत को बनाए रखिये ओनलाइन लर्निंग पॉर्टल आई गौड कर्मियोगी के द्वारा आप अपनी पसंद के कोर्शिस से जुड़ सकते हैं मैं चाहता हूँ कि आप सभी इस विधा का लाब उठाए एक बार फिर मैं आप सब को बहुत बहुत बधाई देता हूँ भारत के संक्रप को सिद्धी तक लाने के लिए आप सभी को मेरी धेर सारी सुब कामनाए आपके परिवार जनों को भी अनेक अनेक शुब कामनाए बहुत बहुत बधाई है आप स्वयम भी प्रगति करें और आप इन पटीज साल जो आपके भी है और देश के भी है ऐसा रेर कॉम्बिनेशन बहुत कम मिलता है आपको मेरा है आईए सात्यों संकल्प लेकर के चल पड़े देश के लिए जी कर दिखाएं देश के लिए कुछ कर के दिखाएं बहुत बहुत सुब कामनाए बहुत बहुत धन्यवाद जो आपके लिए आपके लिए साथन बहुत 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 कर के लिए से लिए संग है